आज शेयर करूंगी मैं आपके साथ शकरकंदी को उबालने का सही तरीका जिससे की वो गलेगी भी नहीं और सही से पकेगी बिल्कुल बजार में जैसे मिलती है मज़ा आ जाता है ना ठंड में खाने का बिल्कुल वैसी ही बनने वाली है मैंने यहाँ पे 300 से 350 ग्राम शकरकंदी लिये उसे अच्छे से 2-3 पानी में धो लिया है मिट्टी बिल्कुल हटा ले नहीं है जैसे मर्जी आप इसे धोई है पर बिल्कुल साफ होनी चाहिए यह मिट्टी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए पानी यूज करने से क्या होता है उबालते वक्त यह गल जाती है तो हमें ऐसा नहीं करना हमें यह ट्रिक फॉलो करनी है तो इस वीडियो को एंड तक देखे शकरकंदी को दूने के बाद एक और काम कर लेते हैं साफ पानी में दो कपड़ों को अच्छे से निचोड के रख लेना है पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए बस पानी जितना वो एब्जॉब कर ले उतना ही देखे जिस तरीके से इस वीडियो में मैं आपको करके दिखा पानी जितना भी है वो एकसेस निकल जाना चाहिए अब कुकर में घी से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे बेस को घी इसलिए क्योंकि बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है शकरकंदी में और ये लगेना नीचे जलेना इसलिए हम घी का इस्तिमाल कर रहे हैं धूली हुई शकर करकंदी की वह काम हो जाती है या फिर कई बारी ओवर को जाती है तो वह हमें बिल्कुल नहीं चाहिए अब इसका धकन लगा के मीडियम से लो फ्लेम पर इसे रख देंगे जैसे देखेंगे इसमें स्टीम बननी शुरू हो गई है तो फ्लेम को लो कर देंगे अब इसे लो आपन करके देख लेते हैं जो यह किचन टावल होंगे बहुत गरम होंगे इसे हाथ मत लगाईएगा किसी चिम्टे की मदद से इसे निकाल लीजीगा दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए साथ ही बेल बटन प्रेस कर दें लेटेस अ बहुत आसा तरीका शकरकंदी उबालने का अपना मैं आपको इसे चील के दिखाती हूं बहुत ही असानी से इसका चिलका उतर जाएगा मिठास पीस की बरकरार रहेगी और बिलकुल ये बजार में मिलने वाली जैसे शकरकंदी होते है न बिलकुल वैसी ही आपको टेस्स मे लगेगी अब मैं आपको बताती हूं से सर्फ कैसे किया जाता है इस पर धेर सारा नीम्बू निचोड़िये साथ ही इस पर बुरकी है काला नमक चाट मसाला और सेंदा नमक बढ़िया से टॉस कीजिए ताकि सारे मसाले अच्छ से मिक्स हो जाए और सर्फ कीजिए है न पर गेट लाइए और सबस्क्राइब